योगी सरकार सक्त किसान नेदाओ को किया रात के बारा बजे नजरबंद सीतापूर किसान अंदोलन लगातार तेज होता जा रहा है जिसको देखते हुए सरकार ने भी अपनी कमर कसली है 26 जनवरी को ट्रेक्टर मार्च होना है किसानों का तो वहीं सरकार अपनी बात पर अटल है जिसको देखते हुए किसानों ने 27 जनवरी को लखनों में ग्यापन सौपने का कारिक्रम रखा था जब लोग नीन में सो रहे थे तब उतर प्रदेश के मुख्यमंदरी योगी आदेतनात के आदेश पर उतर प्रदेश पुलिस किसान नेताओं को चुन-चुन के रात के 12 बजे ही नजर बंद कर रही थी तहसील मिश्रिक के किसान नेता उमेश पांडे, इश्राग गाजी, सरदार निर्भे सिंग, सचिन यादप को उतर प्रदेश पुलिस ने रात के 12 बजे इन किसान नेताओं को नजर बंद करके नेमी शारण्य के निरिक्षिप भवन में लाया गया जिसमें किसान नेता कहा कि हम इस आंदोलन को तक तक चारी रखेंगे जब तक कि यह बिल्द वापस नहीं होता है, 26 जनवरी को सारे किसान अपने अपने ट्रैक्टर में तिरंगा जंडा लहरा कर निकलेंगे, यहां बात किसान नेताओं ने कही, वही पुलिस प्रशाशन मौजूद रहा भारी अनिश खान के साथ अनुप कुमार की रिपोर्ट रेली निकालेंगे, लेकिन फिर आपको रात ही में फिर पुलिस आपको नजर बंद कर दे कि फिर कैसे आप निकालेंगे ट्रैक्टर रेली आपको प्रोग्राम है लेकिन जो है पुलिस पर असासन आपको पहले ही निजर बंद कर देती है ऐसे में आप क्या करेंगे 26 जन्वरी के लिए यह सरकार जो है उत्तरपड़े सरकार या भारत साकार किसान संगटनों पर एक जुल्ब अन्याय कर रही है रोकने का जो काम कर रही बदनाम कर सकती लेकिन अलों को नाकाम नाई कर दे 26 जन्वरी को गिरोध पढ़रासन होगा एक्टरों पर तिरंगा लगा के यहां से सीता पुर्ट एक्टर तिरंगा लगा भी लिए लाश्टियद्हजी जो राश्टियद्धजी के वहान पर हम लोगों को नजर बंद किया जाएगा तो हमारे लोगों के सदर्व से पुरी झाल झाल